हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं एक नई भर्ती। आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। चौकीदार के जिसमें तीन पदों पर भर्ती की जाएगी, वहीं sweeper की दो पदों पर भर्ती की जाएगी। तो टोटल इसी तरीके से पांच पदों पर भर्ती की जाएगी आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों के लिए। बता दें, इस भर्ती प्रक्रिया के लिए chhattisgarh के मूल निवासी आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। ऑफलाइन आपको आवेदन करना होगा। पांचवी पास अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में जानेंगे चौकीदार और sweeper की भर्ती प्रक्रिया के बारे में। चौकीदार के तीन पदों पर भर्ती की जाएगी, वहीं sweeper की दो पदों पर भर्ती की जाएगी। आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की भर्ती की जा रही है। केवल पांचवी कक्षा उत्तीर्ण मांगी गई है। तो जानते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में कि वैकेंसी कहां से निकाली गई है, इन वैकेंसी के लिए चयन प्रक्रिया किस तरीके से होगी, क्या वेतन मिलेगा, कब तक आप इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं, सारी डिटेल इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले जानते हैं कि वैकेंसी कहां से निकाली गई है। वैकेंसी जो निकाली गई है जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तर बस्तर kanker chhattisgarh के अंतर्गत यहाँ पर भर्ती निकाली गई है। जो भी भर्ती होगी सीधी भर्ती के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नोटिफिकेशन चार फरवरी 2023 को यहाँ पर जारी किया गया है, जिसके लिए जो है अट्ठाईस फरवरी 2023 तक आप ऑफलाइन के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तर बस्तर kanker के अंतर्गत यहाँ पर भर्तियां निकाली गई हैं। बता दें जिसमें चौकीदार के तीन पदों पर भर्ती की जाएगी और वहीं sweeper की दो पदों पर भर्ती की जाएगी। जो भी इच्छुक और पात्र उम्मीदवार है जो इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं, अट्ठाईस फरवरी 2023 तक ऑफलाइन आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। बात करें पदों के विवरणों के बारे में तो चौकीदार की तीन पदों पर भर्ती की जाएगी। तीन पदों पर जो भी भर्ती होगी अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वहीं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वहीं sweeper की दो पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसके लिए अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। और एक पद यहाँ पर अनारक्षित वर्ग के लिए भी रखे गए हैं। टोटल पदों के बारे में बात करें तो टोटल पांच पदों पर यहाँ पर भर्तियां की जाएंगी। बता दें इस भर्ती प्रक्रिया में आवेदन करने वाले उम्मीदवार के पास कक्षा पांचवी की जो है डिग्री होनी चाहिए। केवल कक्षा पांचवी की जो है यहाँ पर डिग्री मांगी गई है। बता दें इस भर्ती प्रक्रिया की एक विशेष बात के बारे में तो कक्षा पांचवी से लेकर कक्षा दसवीं तक के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वे अभ्यर्थी जिनकी कक्षा दसवीं से ज्यादा की डिग्री है वे जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत नहीं कर सकते। तो यहाँ पर साफ शब्दों में बताया गया है कि मान्यता प्राप्त संस्था से न्यूनतम कक्षा पांचवी की परीक्षा उत्तीर्ण एवं अधिकतम कक्षा दसवीं की उत्तीर्ण होना जो है अनिवार्य है। तो केवल पांचवी कक्षा पास मांगी गई है और उससे ज्यादा के अभ्यर्थी हैं तो जैसे कि दसवीं पास अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, उससे ज्यादा के अभ्यर्थी जो है इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे तो उनका आवेदन जो है निरस्त यहाँ पर कर दिया जाएगा।
वही बात करें आवेदन कब से कब तक करना है, तो जो भी भर्ती यहाँ पर हो रही है, बता दें आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों के अंतर्गत यहाँ पर भर्ती की जा रही है। जो भी यहाँ पर भर्ती की जाएगी, भर्ती में जो है वेतनमान kanker जिले में लागू कलेक्टर दर पर जो है आपको यहाँ पर वेतन दिया जाएगा। वही बात करें आयु सीमा के बारे में, तो 1 जनवरी 2023 की स्थिति में आवेदकों की जो न्यूनतम जो उम्र है 18 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम यहाँ पर 35 वर्ष यहाँ पर मांगी गई है। साथ ही साथ chhattisgarh शासन द्वारा आपको उम्र सीमा में जो है यहाँ पर छूट देखने को भी मिलेगी। वही बात करें आवेदन प्रस्तुत करने की प्रक्रिया के बारे में, तो आवेदकों को जो है यहाँ पर दो लिफाफे में जो है खुले लिफाफे, प्रत्येक लिफाफे में पाँच पाँच रुपए का टिकट चिपका के जो है आपको आवेदन करना होगा। इसके लिए आप पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आवेदन करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दो ठो आपको जो है एक्स्ट्रा से उसमें लिफाफा लगाना है, जिसमें आपके पाँच पाँच रुपये का जो है टिकट लगा के जो है आप आवेदन प्रस्तुत करेंगे। बता दें इस भर्ती प्रक्रिया में केवल जो है आपका साक्षात्कार के आधार पर चयन किया जाएगा, किसी तरह का कोई पेपर यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। और एक बता दें इसमें ले ऐसे अभ्यर्थी जो पात्र नहीं होंगे उसके बारे में भी जानकारी दी गई है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने एक से अधिक शादी किया है वे जो है इसके लिए पात्र नहीं होंगे, तो आप एक बात का ध्यान रखिएगा। अगर जिनकी एक से ज़्यादा पत्नी है, जिनकी एक से ज़्यादा पति हैं, वे जो है इसके लिए पात्र नहीं हैं। आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की यहाँ पर भर्ती की जा रही है, जिसके लिए 28 फरवरी 2023 संध्या के 5 बजे तक जो है आप स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। तो दो तरह की यहाँ पर विधि बताई गई है, आप इसके लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आवेदन आपको कार्यालय जिला एवं सत्र न्यायाधीश kanker में जो है आपको रखना होगा। यहाँ पर बताया गया है रखे बॉक्स में जमा किए जा सकते हैं। तो अगर आप डायरेक्टली उपस्थित होकर के kanker में जो है बॉक्स रखाया गया है उस पर भी जमा कर सकते हैं, या फिर पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है यहाँ पर आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। जो भी आवेदक होंगे जिसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं उनको जो है फॉर्म भरना होगा। यहाँ पर फॉर्म के प्रारूप के बारे में भी जानकारी दी गई है, जैसे कि बताया गया है चौकीदार एवं sweeper के पद के लिए आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो आवेदन पत्र भरते समय आपको जो है ध्यान रखना होगा। जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तर बस्तर kanker को संबोधित करते हुए जो है आप यहाँ पर आवेदन डालेंगे, इस पत्र को भर करके जो है आवेदन प्रस्तुत करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है आवेदक का पूरा नाम, तो यहाँ पर जो है अपना आप नाम लिखेंगे हिंदी में। उसके बाद पूरा नाम अंग्रेजी में, तो यहाँ पर अंग्रेजी में जो है अपना नाम लिखेंगे। जो भी नाम लिखेंगे आपके आधार कार्ड में या फिर आपकी पांचवी कक्षा में जो भी मार्कशीट में जैसी नाम है उसी तरीके से आपको भरना है। फिर उसके बाद यहाँ पर अपना जो है एक फोटो चिपकाएंगे, जो भी फोटो है ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, और इस फोटो के ऊपर जो है आप साइन करेंगे। आधी साइन फोटो में आनी चाहिए और आधी साइन कागज में यहाँ पर दिखनी चाहिए। फिर उसके बाद अपने पिता या फिर पति का यहाँ पर नाम लिखेंगे। अपनी जन्मतिथि यहाँ पर अंकों में और शब्दों में भरेंगे कि जो भी आपकी जन्मतिथि है। उसके बाद 1 जनवरी 2023 की स्थिति में आपकी जो उम्र सीमा है, कितने वर्ष के होते हैं, कितने माह के होते हैं और कितने दिन के होते हैं, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। आप महिला अभ्यर्थी हैं या पुरुष अभ्यर्थी हैं उसके बारे में जानकारी देंगे। उसके बाद अपनी शैक्षणिक योग्यता को यहाँ पर भरेंगे। तो एक बात का ख्याल रखना है, अधिकतम से अधिकतम आप केवल दसवीं पास अभ्यर्थी ही इस पद के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं और न्यूनतम यहाँ पर पांचवीं पास मांगी गई है। तो अगर आप पांचवीं पास हैं, आठवीं पास हैं, तब आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दसवीं से ज़्यादा पास हैं, दसवीं से ज़्यादा की क्वालिफिकेशन है, तो आप इस पद के लिए आवेदन प्रस्तुत नहीं कर सकते। और अगर आपके पास किसी तरह का कोई कार्य अनुभव है, आपने कहीं कुछ काम किया है चौकीदार के रूप में, sweeper के रूप में, तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। अपने किस वर्ग के अंतर्गत आप आते हैं, आपकी जो वर्ग क्या है, तो अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, अन्य पिछड़ा वर्ग है, सामान्य वर्ग है, उसके बारे में जानकारी देंगे। अगर आप निःशक्त जन हैं तो इसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी देंगे। अगर किसी तरह का आपके न्यायालय में कोई दंडिक अपराध चल रहा है उसके बारे में जानकारी देंगे। उसके बाद अगर आप शासकीय या फिर अर्धशासकीय संस्था के अंतर्गत कार्यरत हैं उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। तो जो भी यहाँ पर मांगी गई जानकारी है स्पष्ट रूप से भरेंगे। उसके बाद अपना पत्र व्यवहार का पता, स्थायी पता यहाँ पर भरेंगे। अगर आप उम्र सीमा में छूट चाहते हैं या नहीं उसके बारे में जानकारी देंगे। और अगर आप विवाहित अभ्यर्थी हैं, आपकी शादी हो गई है और आपके बच्चे हैं, तो बच्चों के विवरण के बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे। जो भी दस्तावेज आप संलग्न कर रहे हैं उसके बारे में जानकारी देंगे। बता देते हैं आपको सबसे पहले दस्तावेज के बारे में। तो यहाँ पर आपकी जो भी कक्षा पांचवी की जो मार्कशीट है वो जो है आप डालेंगे। अगर आप दसवीं पास हैं तो पांचवी और उसके बाद आठवीं, उसके बाद दसवीं की जो है आप मार्कशीट की फोटोकॉपी यहाँ पर लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप आधार कार्ड का जो है फोटोकॉपी अपना जो है लगाएंगे। आधार कार्ड के फोटोकॉपी लगाने के बाद यहाँ पर फोटो अपना चिपकाएंगे। फोटो चिपकाने के बाद आपके पास जो भी आपकी जाति है उस जाति निवास और निवास प्रमाण पत्र का जो है यहाँ पर आप फोटोकॉपी जो है संलग्न करेंगे। उसके बाद यहाँ पर घोषणा पर साइन करेंगे और इस घोषणा पर साइन करके आप स्पीड पोस्ट या फिर पंजीकृत डाक के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं, या फिर कार्यालय में जब उपस्थित होंगे तो वहाँ पर बॉक्स रखाया रहेगा, आप उसके सामने जो है बॉक्स पर भी आवेदन को प्रस्तुत कर सकते हैं। तो तीन तरीकों के माध्यम से जो है आप आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। इसके लिए आपको 28 फरवरी तक का जो है समय यहाँ पर दिया गया है। तो ये थी जानकारी जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तर बस्तर kanker के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में, जिसमें आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले कर्मचारियों की भर्ती की जा रही है, जिसमें चौकीदार की तीन पदों पर भर्ती होगी और sweeper की दो पदों पर भर्ती होगी। टोटल पांच पदों पर यहाँ पर भर्ती की जाएगी। तो अगर आप कक्षा पांचवी पास हैं तो आप इसके लिए जो है आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। वीडियो से जुड़ी किसी तरह की जानकारी के लिए आप हमें कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगी, जहां से आप फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अन्य लोगों के पास शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही रोजगार परक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। हम आपसे मिलते हैं नई वीडियो में नई रोजगार परक जानकारी के साथ।